पब्लिक टीवी आपकी आवाद बीती 15 फरवरी को मजोला थाना इलाके में नामचीन चार्टेट अकाउंटेंट की सरे रहा अग्यात बदमाशों ने गूली मार कर हत्या कर दी जिसे सीए शुयताब्तिवारी की मौकी पर ही मौत हो गई थी मौरदबाद के इस चर्चित चार्टेट अकाउंटेंट हत्याकांड में पुलिस मामले का फुलासा नहीं कर पाई थी जिससे नाराज अखिल भारतिये ब्रहमण महासभा कारवाई में लापरवाही का आरूप लगाते हुए कलेक्टिर पर धरना प्रदर्शन किया अखिल भारतिये ब्रहमण महासभा ने C.A. हत्याकांड मामले में C.B.I. से जाज कराने की मांग की है साथी परिवार की सुरक्षा की भी मांग की गई आपको बता दें कि B.T. 15 फरवरी की रात 9 बजे मजहूला इस्तित आफिस से निकलते हुए शेहर के जाने माने चार्टेट अकांटरंड श्वेताव तिवारी को अख्यात बदमाशों ने 5 गूलिया मार कर हत्या कर दी थी जब भी C.A. की मौके पर ही मौत हुए थी आपको बता दें कि C.A. हत्याकांट की कमान अब S.T.F. ने समभली है और S.T.F. इस पूरे मामले की जाज कर रही है लेकिन गुस्साए अखिल भारतिया ब्रहामण महासभा के लोगों ने आज कालेक्टेर को प्रिजशन करते हुए इस केस को जल्द खोलने की मांग की है यह आज का ग्यापन जो स्वेता अप्तिवारी चार्डेड अकाउंटरंट साप की हत्या हुए पंद्रे फरवरी को और आज तक कोई उसमें नहीं लग रहागी वो केस खुनने जा रहा है कोई कारवाई नहीं चल रही तो हमारा आज का ग्यापन मानिय मुखमंतरी जी के लिए है डियम सापके माध्यम से जिसमें अखिल भारति ब्रामन महासबाय मांग करती है कि इस केस की सी बियाई से जाच करी जाए निस्पक्स तरह से और उस शिताव तिवारी जी के परिवार को सुरक्सा मोहियाई करी है और केस को खोला जाए जो इसके पीछे हैं उन्हें जेल भीचा जाए यह हमारी एक सुत्री मांग है इससे काफी रोश है पूरे शेहर में दैसत का महल है लोग बहुत परिशान हैं लोग भैभीत हैं तो हमारी मांग है कि इसे इल्जा के ना धिलाई ना बरत के इसमें तुरंत प्रभावी कारवाई होनी चाहिए इसलिए हम आज आज अपने ग्यापन दिया है देखिए ये तो पुलीसी बताएगी क्यों नहीं हुआ खुलासा लेकिन मैं तो यह कहूँगा पुलीस डिपार्टमेंटी इसलिए बना तो उन्हें तो काईदे में तुरंत इसे इस पर परभावी एक्शन देना चाहिए यहां के नीती ऐसी चल रही है कभी जिले को दे दे कभी महनागर को दे दे कभी अब बंडल को दे दिया पूरा केस तो यह कोई वक्ति उसके लिए जिम्मेदारी नहीं लग रही आइसा मुझे डिलाई चल रही इसमें किसी को बचाए जा रहे है या फिर किसी के दबाओं में काम कर रही है पुलिस पब्लिक टीवी आपकी आवाज